आप देख रहे हैं Prime TV, सच साहस सरोकार।
नमस्कार, Prime TV में आपका स्वागत है। मैं हूं आपके साथ शिखा मेहरोत्रा। शुरुआत करते हैं खबरों की। UP में भीषण ठंड का प्रकोप जारी है। मौसम विभाग ने अगले कुछ दिनों तक ठंड और कोहरे के बरकरार रहने की संभावना जताई है। आज पश्चिमी UP सहित लखनऊ और कानपुर में कोल्ड डे रहने का अनुमान है। वहीं लखीमपुर, बलिया, आगरा, रायबरेली, मिर्जापुर में भीषण ठंड पड़ने से लोगों का जीवन अस्त व्यस्त हो गया है। अधिकतम तापमान में लगातार गिरावट हो रही है और न्यूनतम तापमान में बढ़ोतरी हो रही है। दूसरी तरफ पश्चिमी विक्षोभ के सक्रिय होने की वजह से 21 और 22 जनवरी को बारिश की संभावना जताई गई है। साथ ही लखनऊ में आज अधिकतम तापमान 18 और न्यूनतम तापमान 6 डिग्री सेल्सियस रहने की संभावना जताई जा रही है। सुबह में कोहरा और धुंध छाई रही। वहीं मौसम विभाग के मुताबिक 20 दिनों में मौसम साफ हो जाएगा। 20 जनवरी तक मौसम ऐसा ही रहने का अनुमान जताया है। तो तस्वीरें देख सकते हैं आप, लखनऊ, लखीमपुर खीरी, फतेहपुर, बलिया, आगरा, बस्ती, UP के अलग अलग जिलों से ये तस्वीरें सामने आई जहां पे कोहरा और ठंड अपना कहर बरपाते हुए नजर आ रहे हैं। आम जनजीवन अस्त व्यस्त नजर आ रहा है। लोग आग जलाकर बैठने को मजबूर है। दिन के समय रोशनी के लिए लाइट जलाकर चलने को मजबूर है और यातायात भी सुस्त नजर आ रहा है। जो रफ्तार है वो धीमी पड़ती नजर आ रही है। तस्वीरें हम आपको दिखा रहे हैं लखनऊ, लखीमपुर खीरी, फतेहपुर, बलिया, आगरा, बस्ती, UP में ठंड का कहर देखने को मिल रहा है। अलग अलग जगह तक तस्वीरें सामने आ रही हैं, वहां पे इस तरह का मौसम है जो कि लोगों को परेशान कर रहा है। इक्कीस और 22 जनवरी को बारिश होने की संभावना भी जताई गई है। हालांकि अभी ठंड से राहत मिलने की कोई संभावना नजर नहीं आ रही है। अलग अलग जगह की तस्वीरें हम आपको दिखा रहे हैं और आज पश्चिमी UP सहित लखनऊ, कानपुर में कोल्ड डे रहने का अनुमान भी है। वहीं लखीमपुर, बलिया, आगरा, रायबरेली, मिर्जापुर में भीषण ठंड पड़ने से लोगों का जीवन अस्त व्यस्त हो गया है। रैन बसेरों की व्यवस्था की गई है, गरीब लोगों के लिए अलाव की व्यवस्था की गई है। लोग अलाव जला के बैठने को मजबूर नजर आ रहे हैं क्योंकि इस बार कड़ाके की ठंड देखने को मिल रही है। अधिकतम तापमान में लगातार गिरावट हो रही है और न्यूनतम तापमान में बढ़ोतरी देखी जा रही है। दूसरी तरफ पश्चिमी विक्षोभ के सक्रिय होने की वजह से 21 और 22 जनवरी को बारिश हो सकती है। लखनऊ में आज अधिकतम तापमान 18 और न्यूनतम तापमान 6 डिग्री सेल्सियस रहने की संभावना जताई गई है। सुबह में कोहरा और धुंध छाई रही है और मौसम विभाग के मुताबिक दिन में मौसम साफ हो जाएगा और 20 जनवरी तक मौसम ऐसा ही रहेगा। अलग अलग जिलों की तस्वीरें सामने आ रही हैं जो आप देख सकते हैं। तो वहीं हमारे संवाददाता ने ग्राउंड जीरो से क्या रिपोर्ट भेजी है, आप भी देखिए।
बलिया में कोहरा पूरी तरह से ढक लिया है, जिससे आवागमन भी बाधित हो रही है। यात्रियों को काफी दिक्कतों का सामना करना पड़ रहा है। गाड़ियां लाइट जलाने पे मजबूर है। वहीं दूसरी तरफ बात की जाए तो किसानों की, तो किसानों के चेहरे खिले नजर आ रहे हैं, क्योंकि कोहरा फसलों के लिए काफी फायदेमंद होता है। Akhilesh Kumar, prime TV, Ballia. Ballia में कोहरा पूरी तरह से ढक लिया है, जिससे आवागमन भी बाधित हो रही है। यात्रियों को काफी दिक्कतों का सामना करना पड़ रहा है। गाड़ियां लाइट जलाने पे मजबूर है। वहीं दूसरी तरफ बात की जाए तो किसानों की, तो किसानों के चेहरे खिले नजर आ रहे हैं, क्योंकि कोहरा फसलों के लिए काफी फायदेमंद होता है।
तो बस्ती से हमारे संवाददाता ने बताया और तस्वीरों में भी पीछे देखा जा सकता था कि घना कोहरा था और लखनऊ, लखीमपुर, फतेहपुर, बलिया, आगरा, बस्ती सभी जगह इसी तरह की तस्वीरें सामने आई हैं जहां कोहरे का कहर देखने को मिल रहा है। गाड़ियां बिना लाइट के नहीं चल सकती हैं, लोग अलाव जलाकर बैठे हुए हैं, घरों से निकलना दूभर हो गया है ठंड की वजह से, बाहर लोगों का आगमन कम हो गया है, तो आवागमन भी लोगों का कम देखने को मिल रहा है। ठंड की वजह से लोग घर में रहने को मजबूर है, गाड़ियां लाइट जला के चलने को मजबूर है, तो वहीं अलाव जला के लोग अपना काम चला रहे हैं। और इस खबर पे हमारे साथ ज्यादा बातचीत के लिए संवाददाता अजहर जुड़ चुके हैं। अजहर, जिस तरह से ठंड बढ़ती हुई नजर आ रही है उत्तर प्रदेश में, तो लखनऊ में आज कितना पारा दर्ज किया गया?
जी बिल्कुल, साफ तौर से जिस तरह से उत्तर प्रदेश में लगातार ठंडी का प्रकोप बढ़ता जा रहा है और खास बात करें पश्चिमी उत्तर प्रदेश की तो वहां पर जो ठंड है वो लगातार बढ़ती जा रही है।
जी
इलाके हैं वो सबसे ज्यादा ठंड की चपेट में है। और राजधानी लखनऊ की अगर बात करें तो कल का जो अधिकतम तापमान रहा है वो लगभग तेरह रहा है और न्यूनतम तापमान लगभग पाँच के आसपास रहा है, जो कि जो कि काफी कम है और जिससे सड़कों पे और रोडों पे काफी लोग कम देखने को मिल रहे हैं और ठंडी के प्रकोप से लोग कम बाहर निकल रहे हैं। काफी लोगों को परेशानियां भी हो रही हैं। और खास तौर पे बात करें पश्चिमी उत्तर प्रदेश की तो जो मेरठ है, रामपुर है, ये तो तमाम तरह के जो इलाके हैं वहां पे तो न्यूनतम तापमान है लगभग तीन तक पहुंच गया। और मौसम विभाग की बात अगर माने तो अभी दो दिन मौसम इसी तरह बरकरार रहेगा और बीस जनवरी के बाद बारिश होने की भी संभावनाएं बन रही हैं।
जी अजहर, कोहरा भी घना देखने को मिलता है सुबह के वक्त, तो विजिबिलिटी कम हो जाती है, तो ऐसे में क्या कुछ परेशानियों का सामना कर रहे हैं लोग?
जी बिल्कुल, साफ तौर से जिस तरह से कोहरा लगातार बढ़ता जा रहा है वो काफी कम विजिबिलिटी है, चाहे तो वो राजधानी लखनऊ की बात करें और तमाम इससे सटे जो इलाके हैं वहां भी जो कोहरा है लगातार काफी देर तक पड़ता है, दिन तक के, तो इससे विजिबिलिटी काफी कम हो जाती है, जिससे एक्सीडेंट का ज़्यादा होना जो संभावना है वो ज़्यादा बढ़ जाती है और लोगों को काफ़ी दिक्कतों का भी सामना करना पड़ता है। साथ ही साथ ठंड और जो विजिबिलिटी कम होने के कारण आपको बताते चले फ्लाइट्स और ट्रेनों को ट्रेनों को भी इस कोहरे ने ज़्यादा प्रभावित किया है।
जी।
कल कई सारी ट्रेनें भी रद्द हुई और कई सारी फ्लाइटें भी रद्द हुई, तो कहीं ना कहीं जो कोहरा है लगातार बढ़ता जा रहा है। इससे जो संचालन है, जो फ्लाइटों और ट्रेनों का संचालन है, यातायात पे कहीं ना कहीं इसका असर देखने को मिल रहा है।
जी।
जी।
अजहर, भीषण ठंड पड़ रही है और ऐसे में बच्चों के स्कूलों की छुट्टी भी बढ़ा दी गई है, तो अब कब तक रहेगी बच्चों की छुट्टी?
जी, फिलहाल अभी देखा जाए जिस तरह से 23 जनवरी तक के अभी जो जो छुट्टियाँ हैं वो बढ़ा दी गई हैं और अगर जो ठंडी का प्रकोप है वो लगातार अभी 2 दिन तो ऐसा ही रहेगा और 20 तारीख 20 जनवरी के बाद से जैसा कि बताया जा रहा है कि हो सकता है उत्तर प्रदेश में बारिश की संभावना बन रही है और अगर बारिश हो जाती है और ठंड इसी तरह बरकरार रहती है तो कहीं ना कहीं ये डेट आगे भी बढ़ सकती है।
जी। जी।
लेकिन फिलहाल अभी जिस तरह से मौसम विभाग का कहना है कि अभी 2 तो ठंड बरकरार रहेगी, उसके बाद धूप भी निकल सकती है, लेकिन धूप तो अभी भी निकल रही है, लेकिन फिलहाल जो शीतलहर है उसके आगे धूप तो बेकाबू है।
जी।
तो कहीं ना कहीं अगर बारिश होती है, बारिश होने के बाद मौसम इसी
जी।
वो मालूम पड़ जाएगी जब खत्म है बात बंद हो जाएगी।
तरह बरकरार रहता है, तो भी आगे एक्सटेंड हो सकती है। और अगर मौसम सामान्य हो जाता है तो कहीं ना कहीं स्कूल खुलने के, क्योंकि जैसा कि क्लास 9 तक के तो आदेश है कि जो कोरोना की वजह से स्कूल है जो बंद है, 9 से 12th वाले स्टूडेंट हैं वो स्कूल आ सकते हैं, क्योंकि उनकी पढ़ाई किसी ना किसी तरह प्रभावित हो रही है, तो कहीं
अभी तो क्यों ना आ रही?
जी।
ना कहीं इस पे मंथन हो सकता है। जी।
खड़ी हो हल्की सी।
अजहर, जिस तरह से भीषण ठंड हो रही है तो ऐसे में रैन बसेरों की व्यवस्था कितनी है?
जाना काट ही दे दूँगी।
पिछली बार हमने देखा था कि कमी पड़ गई थी और लोग अभी भी रैन बसेरों की व्यवस्था की खराब होने की बात कर रहे हैं, तो वहीं रैन बसेरों की व्यवस्था में कितना सुधार हुआ है और अलाव के लिए कितनी व्यवस्था देखने को मिल रही है?
जी बिल्कुल, साफ तौर से अगर बात करें नगर निगम की तो वो पूरी तरह से नगर निगम का कहना है कि रैन बसेरे में अलाव के और तमाम तरह के जो सामग्री है उसका पूरा इंतजाम कर लिया गया है। लेकिन अगर हम बात करें जमीनी हकीकत की तो कहीं ना कहीं इसमें थोड़ी सी कमी देखने को मिल रही है कि जो रैन बसेरे हैं वहाँ पे कंबल हो या तो लकड़ियाँ हो या जलाने की लकड़ियाँ हो, तो उसमें कहीं ना कहीं जो शहरी इलाके हैं, जो, जो मेन इलाके हैं वहां पर तो ये सारी चीजें देखने को मिल रही है, लेकिन जो थोड़ा सा आउट एरिया है वहां पर कहीं ना कहीं इसकी कमी जरूर देखने को मिल।
जी बिल्कुल, बहुत बहुत शुक्रिया हमारे साथ जुड़ने के लिए और तमाम जानकारी के लिए। इस खबर पर हमारे साथ संवाददाता अजहर जुड़े थे लखनऊ से। तो कड़ाके की ठंड देखने को मिल रही है और उत्तर प्रदेश के अलग अलग जिलों से खबरें सामने आ रही हैं, तस्वीरें सामने आ रही हैं, जहां पारा लुढ़कता ही जा रहा है, घने कोहरे की चादर छाई हुई है और लोगों को काफी परेशानियों का सामना करना पड़ रहा है। मौसम विभाग की माने तो मौसम विभाग ने कहा है जल्द ही बारिश हो सकती है और उसके बाद भी ठंड कम हो सकती है, लेकिन तब तक ठंड बनी रहेगी। और बात करें तापमान की तो अधिकतम तापमान 18 और न्यूनतम तापमान 6 रहने की संभावना है। साथ ही अलग अलग जगह से तस्वीरें सामने आ रही हैं जहां पे तापमान कम होने की वजह से, लुढ़कने की वजह से लोग घर में रहने को मजबूर नजर आ रहे हैं, अलाव जला के रह रहे हैं।
तापमान में लगातार कमी देखने को मिल रही है और ऐसा देखा जाता था, हर बार ऐसा माना जाता था कि मकर संक्रांति के बाद से ठंड कम हो जाती है, लेकिन इस बार कुछ विपरीत स्थितियाँ देखने को मिल रही हैं। जहां पहले ठंड पड़ती थी मकर संक्रांति पे कम हो जाती थी, तो इस बार मकर संक्रांति पे ज्यादा ठंड पड़ रही है बजाय दिसंबर के। तो तापमान लगातार लुढ़कता हुआ नजर आ रहा है। दूसरी तरफ पश्चिमी विक्षोभ सक्रिय होने की वजह से 21 और 22 जनवरी को बारिश की संभावना भी जताई जा रही है। और इसी खबर पे हमारे साथ ज्यादा बातचीत के लिए संवाददाता ममता जुड़ चुकी हैं आगरा से। ममता, आगरा में कितना पारा दर्ज किया जा रहा है और कोहरे का क्या हाल है?
जी बिल्कुल शिखा, मैं आपको बता दूं कि जिस तरह की सर्दी, सर्दी को देखते हुए पारा न्यून, न्यूनतम डिग्री पर आ गया है। जिस तरह के लोग घरों में कैद होने के लिए मजबूर हो गए हैं, वहीं जहां देखा जा रहा है जो सर्दी है, सर्दी को स्तर से बचाव के लिए तो लोग है ना अलाव को जला के, लोगों जगह जगह अपने घरों के अंदर लकड़ियां जला के और उसका आग का सहारा लेकर उस सर्दी से काबू पाने के लिए लोग हैं तैयार।
जी।
जी
जी आ, साथ ही अलाव की क्या व्यवस्था देखने को मिल रही है? क्या जगह जगह अलाव के लिए लकड़ियां मुहैया कराई जा रही हैं?
जी बिल्कुल, मैं आपको बता दूं कि जिस तरह प्रशासन की बात की जाए अलाव की, तो यहाँ कोई इस तरह की कोई प्रशासन की तरफ से कोई व्यवस्था नहीं की गई है कि जिस तरह जगह जगह लकड़ियों को जला के, क्योंकि यहाँ ताजमहल को लेकर के इस चीज को, इस चीज पर रोक है। जी
जी, अगर बात करें रैन बसेरों की तो वहां कैसी व्यवस्था देखने को मिल रही है? क्या अभी भी लोगों को बाहर रहने को मजबूर रहना पड़ता है या रैन बसेरे बनाए गए हैं? और
जी बिल्कुल, जहां रैन बसेरे की हम बात करें तो रैन बसेरा आगरा में रैन बसेरे बनाए तो गए हैं, लेकिन वहां भी ढक के तीन पात नजर आते हैं। जिस तरह की देखा जा रहा है कि रैन बसेरों में लोग जो व्यवस्था नहीं है ठीक से, उनको देखते हुए लोग बहुत कम मात्रा में वहां जा रहे हैं। लोग बाहर भी पड़े हैं और कहीं रैन बसेरों में पूरी तरह से जिस तरह ज्यादा लोग हैं तो उस तरह जगह पूरी मुहैया नहीं है। जी
ममता, अगर बात करें बाजारों की तो क्या बाजारों में लोग निकलते नजर आ रहे थे ठंड में या फिर घर पे रहने के लिए मजबूर है?
बिल्कुल, बाजार की अगर हम बात करें तो बाजारों में लोग बहुत ही कम, जो बहुत ही ज्यादा जरूरत की जो चीज है, जैसे कोई बीमार है तो मेडिसिन को लेकर के कोई जा रहा है, या कोई बहुत आवश्यकता खाद्य सामग्री जो खाने पीने की जो रोजमर्रा की जो चीजें हैं उनको लेने के लिए और बहुत कम लोग निकलते हुए नजर आ रहे हैं। देखा जा रहा है बाजारों में भी बहुत भीड़ भाड़ कम दिख रही है। जी
जी, और जिस तरह से लोग घर में हैं और सुबह कोहरा भी ज्यादा देखने को मिलता है, तो कोहरे की वजह से क्या कुछ बदलाव देखने को मिल रहे हैं यातायात में?
यातायात की अगर हम बात करें तो यातायात में जो जरूरत के लोग हैं, जैसे कोई नौकरी पेशे वाले हैं तो वो निकल तो रहे हैं, और या फिर बहुत ही ज्यादा जरूरत किसी को जाना है तो घर से बाहर निकल रहे हैं, लेकिन साफ तौर से देखा जा रहा है कि जिस तरह कोहरे को लेकर के तो लोग जो सड़कों पर जो वाहनों का जो आवागमन है बहुत ही धीमी गति से वाहनों का आवागमन हो रहा है। जैसे कि हम कह सकते हैं कि जैसे वाहन रेंग रेंग के चल रहे हैं, तो इस तरह की स्थिति जो रोडों पर है, जो एनएच पर है, तो इस तरह की स्थिति देखने को मिल रही है आगरा में।
जी
जी
जी, तो क्या घने कोहरे की वजह से कोई दुर्घटना की खबरें भी सामने आ रही हैं?
जी बिल्कुल, पिछले कई दिनों से लगातार कभी एक्सप्रेस वे पर तो कभी एनएच पर, कभी दक्षिणी बाईपास पर कई जगह इस तरह की घटनाएँ घटित हो चुकी हैं और वो वजह वही रही है कि जहाँ घने कोहरे की वजह से लाइटिंग भी ठीक नहीं रही है, तो इस वजह से कुछ लोगों की गाड़ियों की जिस तरह लाइटिंग कोहरे को नहीं ठीक से देख सकती है, इस तरह की स्थिति सामने आ रही है, तो इस वजह से जो एक्सीडेंट का जो माहौल है वो भी बन जाता है।
जी।
जी।
जी बिल्कुल, बहुत बहुत शुक्रिया हमारे साथ जुड़ने के लिए और तमाम जानकारी के लिए। इस खबर पर हमारे साथ संवाददाता ममता जुड़ी थी। तो ममता ने बताया कि इस तरह से दुर्घटना भी हो रही है कोहरे की वजह से और लगातार ठंड बढ़ती हुई नजर आ रही है और ठंड के साथ साथ कोहरा भी, तो कोहरे का सितम देखने को मिल रहा है। कोहरे की वजह से दुर्घटनाओं की संभावना भी ज्यादा बढ़ जाती है और कई खबरें सामने भी आती हैं। और तस्वीरें देख सकते हैं आप किस तरह से कोहरे का कहर देखने को मिल रहा है। मौसम विभाग ने अलर्ट जारी किया है, तो बारिश की संभावना भी जताई गई है और उत्तर प्रदेश में कड़ाके की ठंड पड़ रही है। मौसम विभाग ने चेतावनी भी जारी की है और ठंड की वजह से लोग घर पे रहने को मजबूर है। अलग-अलग जिले की तस्वीरें सामने आई हैं। आपको बता दें कि अलग-अलग जगह की तस्वीरों में देखा जा सकता है कि लखीमपुर, बलिया, आगरा, रायबरेली, मिर्जापुर सभी जगह भीषण ठंड है। लखनऊ, लखीमपुर, फतेहपुर, बलिया, आगरा सभी जगह की तस्वीरें हम आपको दिखा रहे हैं। खोर, कोहरा देखने को मिल रहा है। जो रफ्तार है यातायात की वो धीमी सुस्त नजर आ रही है। लोग कम घर से बाहर निकल रहे हैं और जो लोग निकल भी रहे हैं मजबूरी में तो वो लाइट जलाकर गाड़ियां चलाने के लिए मजबूर नजर आ रहे हैं। वहीं लोग अलाव जलाकर बैठते हुए नजर आ रहे हैं और लोग बाहर निकलना कम ही सुरक्षित समझ रहे हैं क्योंकि ठंड का माहौल है और ऐसे में जो वायरल फीवर है और बुखार है, तबीयत खराब होने की जो संभावना रहती है, हादसों की संभावना रहती है, तो इन्हीं सब चीजों को ध्यान में रखते हुए जो लोग हैं वो घर पे ही रहना पसंद भी कर रहे हैं। तो अलग-अलग जगह से तस्वीरें सामने आ रही है। देख सकते हैं कि सुनसान सड़क है, कम लोग दिखाई दे रहे हैं, घना कोहरा है और गाड़ियां लाइट जलाकर चलने को मजबूर है क्योंकि घने कोहरे की वजह से विजिबिलिटी काफी कम हो जाती है और ऐसे में दुर्घटना की संभावना भी काफी बढ़ जाती है। अगर बात करें राजधानी लखनऊ की तो यहाँ भी आए दिन सुबह जो घना कोहरा देखने को मिलता है उसकी वजह से काफी धीमे गाड़ियां चलती नजर आती है। और इसी खबर पर हमारे साथ ज्यादा बातचीत के लिए संवाददाता ओम शंकर जुड़ चुके हैं रायबरेली से। ओम शंकर, रायबरेली में कितना पारा देखने को मिल रहा है और लोग ठंड कैसे मना रहे हैं?
लगातार चार दिन से पड़ रही प्रचंड ठंड से जो है कहीं ना कहीं जनमानस से लेकर पशु तक सभी बेहाल है। इस ठंड का असर उनके व्यापार से लेकर हर चीज पर पड़ रहा है, लेकिन जिला प्रशासन ने कहीं भी अभी अलाव की पूरी तरह से व्यवस्था नहीं की है। रैन बसेरों में भी रजाई गद्दे और कंबल की व्यवस्था न होने से बुजुर्ग और जो, जो यात्री है या जो मरीजों के तीमारदार है उनको कहीं ना कहीं दिक्कत का सामना करना पड़ रहा है।
जी, अगर बात करें कोहरे की ओम शंकर, तो कैसा नजारा देखने को मिलता है सुबह और शाम?
हाँ, कोहरा सुबह बहुत ज्यादा पड़ता है। हालांकि अभी जो साढ़े दस बजे से ज्यादा बज चुके हैं, लेकिन अभी बादल पूरी तरह से बदली छाई हुई है। और आपको बताते चले, कहीं ना कहीं जो है आम जनमानस को बहुत ही ज्यादा दिक्कतों का सामना करना पड़ रहा है।
जी ओमशंकर, घने कोहरे की वजह से क्या वाहनों की रफ्तार रायबरेली में भी सुस्त हुई है और क्या दुर्घटनाओं की संभावना बढ़ गई है?
हाँ, वाहनों की रफ्तार धीमी पड़ी है। अभी साढ़े दस बज चुके हैं, अभी सूर्य के दर्शन नहीं हुए हैं। वो बादल जो है पूरी तरह से ढके हुए हैं और जो है तेज हवाएं कहीं ना कहीं जो है आम जनमानस को विचलित कर रही है, चाहे वो जानवर हो, चाहे पशु पक्षी हो या बुजुर्ग हो।
जी, तो क्या दुर्घटनाओं की खबर भी सामने आती रहती है कोहरे की वजह से रायबरेली से?
या दुर्घटनाओं की खबर बिल्कुल आती जाती रहती है। कोहरे के कारण कहीं ना कहीं एक बार दुर्घटनाएं हुआ करती है। हालांकि अभी एक दो दिन में ऐसी कोई भी खबर नहीं आई है।
जी बिल्कुल, बहुत बहुत शुक्रिया हमारे साथ जुड़ने के लिए और तमाम जानकारी के लिए। इस खबर पर हमारे साथ संवाददाता ओम शंकर शुक्ला जुड़े थे रायबरेली से। तो रायबरेली में भी यही हाल है, लोग अभी तक अपने घर से बाहर नहीं निकल रहे हैं, जो बाजार हैं वो देर से खुल रहे हैं और लोग कम ही दिखाई दे रहे हैं घर से बाहर। ठंड का प्रकोप देखने को मिल रहा है, घना कोहरा है, विजिबिलिटी कम है और सुबह शाम कड़ाके की ठंड की वजह से लोग घर में ही रह रहे हैं। इससे एक चीज तो अच्छी है, जो नाइट कर्फ्यू लगाया गया उत्तर प्रदेश में उसका अच्छे से पालन किया जा रहा है, लेकिन कड़ाके की ठंड भी लोगों को घर पे रहने के लिए मजबूर कर रही है। जो व्यवसाय है लोगों का वो ठप होता नजर आ रहा है, लोग कम घर से बाहर निकल रहे। अगर बात करें मरीजों की तो उनको भी काफी परेशानी हो रही है, तीमारदारों को भी परेशानी हो रही है, दवा लेने जाना है तो उनको भी काफी दिक्कतों का सामना करना पड़ रहा है। कड़ाके की ठंड है, घना कोहरा है, विजिबिलिटी कम है। और अगर बात करें गरीबों की, निराश्रितों की, तो जिनके पास घर नहीं है, रैन बसेरे की व्यवस्था कम है, तो उनको भी काफा, काफी दिक्कतों का सामना करना पड़ रहा है। और जिस तरह से अलाव की व्यवस्था की बात करें तो हमारे संवाददाता ये बता रहे हैं कि बहुत कम ही ऐसी जगह है जहां पे अलाव की व्यवस्था देखने को मिल रही है। तमाम ऐसी जगह है जहां पे प्रॉपर अलाव की व्यवस्था देखने को नहीं मिल रही है, रैन बसेरों की भी कमी देखने को मिल रही है। और इस खबर पर हमारे साथ ज्यादा बातचीत के लिए संवाददाता धीरज जुड़ चुके हैं लखीमपुर से। धीरज, लखीमपुर में कैसी ठंड का माहौल है?
देखिए, बिल्कुल बता दें आपको, लखीमपुर जनपद में ठंड का माहौल बहुत ही भयानक इस समय ठंड पड़ रही है। लोग घरों से निकल नहीं रहे हैं। आप देख सकते हैं कि मैं एक रो, रोड पे खड़ा हूँ, यहाँ पर भी लोग आना जाना बिल्कुल ना के बराबर ही है। जनपद में लखीमपुर तराई एरिया भी है, यहाँ पर काफी ठंड पड़ रही है। प्रशासन, जिला प्रशासन के द्वारा तो व्यवस्थाएं की गई हैं ठंड के लिए, लेकिन अगर हम बात करें तहसील प्रशासनों की, तो तहसील प्रशासन की तरफ से पूरी तरीके से लापरवाही बरती जा रही है। करीब लखीमपुर जनपद बहुत ही बड़ा जनपद है, लेकिन जिला प्रशासन से जो बात सामने आती है, करीब एक दर्जन रैन बसेरों की बात कही जा रही है। लेकिन अगर हम बात करें तहसील प्रशासन की, तो तहसील प्रशासन की तरफ से पूरी तरीके से लापरवाही बरती बरती जा रही है, चाहे वो मितौली तहसील हो, चाहे वो गोला तहसील हो, चाहे वो धौरहरा तहसील हो, मोहम्मदी तहसील हो, कहीं कहीं ना कहीं हम जाते हैं, देखते हैं, ग्रामीण एरियो में जाते हैं, लोगों से बात करते हैं तो लगभग तहसील भर में कहीं ना कहीं एक दो जगह पर अलाव जलवाए गए हैं।
जी। जी
मितौली तहसील में एक ब्लॉक में ही रैन बसेरा बनवाया गया है अभी तक।
जी धीरज, लोग खुद को ठंड से बचाने के लिए क्या कुछ उपाय करते नजर आ रहे हैं?
देखिए, बिल्कुल लोगों से हमारी बात हुई है तो लोग ठंड के बचाव के लिए अपने आप खुद पाती फूस जला करके सेंक रहे हैं और जिला प्रशासन से जो बात कमर वितरित किए जा रहे हैं, हमारी एसडीएम से भी बात हुई है, एडीएम से भी बात हुई, लेकिन जो तहसील प्रशासन है पूरी तरीके से लापरवाही बरत रहा है, जिससे आम आदमी की जो ठंड से बचाव के जो उपाय जो प्रशासन के द्वारा आदेश जारी किया उस तरीके से जो तहसील प्रशासन है पूरी तरीके से नाकामयाबी देखने को मिल रही है।
जी, अगर बात करें कोहरे की तो विजिबिलिटी कितनी कम हो जाती है कोहरे के वक्त?
देखिए, बिल्कुल बता दें आपको, ठंड के माहौल में देखिए कोई आए दिन हादसे भी होते रहते हैं। इस समय भी कोहरा पड़ रहा है, लोग घरों से घरों में ही दुबके दुबके बैठे हुए निकल रहे हैं। हाड़ का पाने वाली जैसी ठंड पड़ रही है आज की डेट में।
जी बिल्कुल, बहुत बहुत शुक्रिया हमारे साथ जुड़ने के लिए और तमाम जानकारी के लिए। इस खबर पर हमारे साथ संवाददाता धीरज जुड़े थे लखीमपुर से। तो देख सकते हैं तस्वीरों में किस तरह से घना कोहरा है और घना कोहरे की वजह से लोग घर में रहने को मजबूर हैं। और अब 11 बजने वाला है, पौने ग्यारह वक्त हो चुका है हमारी घड़ी में और अभी भी ऐसी खबरें सामने आ रही है कि लोग अपने घरों में है, बाजार खुले नहीं है, बहुत कम ही दुकानें खुली हुई नजर आ रही हैं, लोग कम घर से बाहर निकल रहे हैं। जिन लोग को अपने दफ्तर जाना है, काम पे जाना है, ऑफिस जाना है, जिनका जाना जरूरी है, तो वो लोग सिर्फ घर से बाहर निकल रहे हैं। लेकिन अगर वाहनों की बात करें तो धीमी रफ्तार में चलते हुए नजर आ रहे हैं, कम ट्रैफिक देखने को मिल रहा है, लाइट जलाते हुए नजर आ रहे हैं, लाइट जला के चलने को मजबूर नजर आ रहे हैं वाहन। और सुबह और शाम दोनों वक्त का यही माहौल है जहां विजिबिलिटी काफी कम हो जाती है और विजिबिलिटी कम होने की वजह से कम ट्रैफिक देखने को मिलता है। लखनऊ, लखीमपुर, फतेहपुर, बलिया, आगरा, बस्ती, तमाम जगह से ये तस्वीरें सामने आ रही हैं। घना कोहरा देखने को मिल रहा है, विजिबिलिटी लो है और लोगों को काफी दिक्कतों का सामना करना पड़ रहा है। ठंड का मौसम है और ऐसे में लोग घर पे रहने के लिए मजबूर है क्योंकि ठंड काफी बढ़ चुकी है, विजिबिलिटी लो है, बाजार खुल नहीं रहे हैं और बीमारी का मौसम है। तो खुद को बचाने के लिए, ठंड से बचने के लिए लोग घर पे ही रह रहे हैं। नाइट कर्फ्यू का भी अच्छे से पालन हो रहा है और हादसों की आशंका भी बनी रहती है। बात करें हाईवे की तो वहां पे भी काफी हादसे देखने को मिलते हैं कोरोना कोहरे की वजह से। और इस वक्त जिस तरह से देश में कोरोना का खतरा है, सरकार ने नाइट कर्फ्यू लागू कर रखा है जो कि काफी अच्छे से पालन होता नजर आ रहा है, लेकिन ठंड की वजह से लोगों की मुश्किलें काफी बढ़ गई हैं। लोगों की तबीयत खराब हो रही है, लोग बीमार भी पड़ रहे हैं ठंड की वजह से। और बात करें ठंड की तो ठंड लोगों को परेशानी में डाल रही है, क्योंकि जिन लोगों का बाहर निकलना जरूरी है, जिन लोगों को अस्पताल जाना है या फिर किसी जरूरी काम से जाना है तो उनको काफी दिक्कतों का सामना करना पड़ रहा है। तापमान लगातार लुढ़कता जा रहा है और न्यूनतम तापमान लुढ़कने की वजह से लोग काफी परेशान नजर आ रहे हैं। आम जनजीवन अस्त व्यस्त हो गया है। सुबह तो जल्दी हो जाती है लेकिन लोग घर से बाहर देर से निकल रहे हैं, तो सब काम ठप होता नजर आ रहा है और तापमान कम होने की वजह से लोग घर में दुबके हुए हैं। दूसरी तरफ पश्चिमी विक्षोभ के सक्रिय होने की वजह से 21 और 22 जनवरी को बारिश की संभावना जताई जा रही है। हालाँकि बारिश के बाद ठंड थोड़ी कम हो जाती है और अगर इस ठंड से, इस बारिश से अगर ठंड बढ़ जाती है तो और दिक्कतों का सामना करना पड़ सकता है। हालाँकि ठंड को देखते हुए सरकार ने सख्त कदम उठाए हैं। 23 जनवरी तक के लिए स्कूलों को बंद कर दिया है, छोटे बच्चों के स्कूल बंद कर दिए गए हैं और अगर ठंड बढ़ती है बारिश के बाद तो इसे और बढ़ाया जा सकता है, यानी कि जो छुट्टी की समय अवधि है उसे बढ़ाया भी जा सकता है। और बात करें तापमान की तो लखनऊ में आज अधिकतम तापमान 18 और न्यूनतम तापमान 6 डिग्री सेल्सियस रहने की संभावना भी जताई है। सुबह भी काफी ठंड और कोहरा देखने को मिला राजधानी लखनऊ में। रफ्तार सुस्त रही, सुस्त रही और मौसम विभाग ने ये अनुमान जताया है कि 20 जनवरी तक मौसम ऐसा ही रहेगा। हालाँकि उसके बाद मौसम थोड़ा साफ हो सकता है। अलग अलग जगह फतेहपुर, बलिया, आगरा, बस्ती सभी जगह की तस्वीरें देख पा रहे हैं आप। लोग खुद को बचाने के लिए अलाव जलाने का, जलाकर उसके आसपास बैठ रहे हैं और अलाव जलाकर ही खुद को ठंड से बचाने का प्रयास कर रहे हैं। ग्रामीण क्षेत्र की बात करें तो वहां पे कुछ कमियां देखने को मिल रही हैं, जैसे वहां पे अलाव और रैन बसेरों की व्यवस्था कम है। हालाँकि शहरी क्षेत्र में अलाव और रैन बसेरों की व्यवस्था की गई है, लेकिन अभी भी लोग बस स्टेशन, रेलवे स्टेशन पर बैठे हुए, सोते हुए नजर आते हैं। और इस खबर पर हमारे साथ ज्यादा बातचीत के लिए संवाददाता संतोष जुड़ चुके हैं मिर्जापुर से। संतोष, मिर्जापुर में कड़ाके की ठंड देखने को मिल रही है, क्या आम जन जनजीवन अस्त व्यस्त हो गया है?
जी बिल्कुल, यहाँ पर जो है पूर्वांचल में काफी देर से जो है कड़ाके की ठंड पड़ना शुरू हुई है। तेरह जनवरी से लेकर अभी तक भगवान भास्कर का दर्शन यहाँ पे नहीं हुआ है और खिचड़ी के बाद से जो है यहाँ पे ठंड काफी बर्फीली हवाओं के साथ, तेज सर्द हवाओं के साथ जो है काफी ठंडा है।
जी।
मौसम एकदम से करवट बदल के ठंडे में जाकर रुक गया हुआ है।
जी।
काफी जनजीवन अस्त व्यस्त है, लोग ठिठुर रहे हैं। सामाजिक संस्थाएं, कोई कंबल वितरण कर रहा है, कोई जो है लकड़ियां गिरा रहा है चौराहे चौराहे पर।
जी।
नगर पालिका प्रशासन अपने स्तर से जो है लकड़ियों का पूर्ति कर रही है, लेकिन यहाँ पर जो देखा जाए तो कुल मिलाकर ठंड काफी बढ़ चुकी है।
जी संतोष, ऐसा माना जाता है कि मकर संक्रांति के बाद से ठंड कम होने लगती है, इस बार उल्टा हुआ है, मकर संक्रांति के बाद से ही ठंड बढ़ रही है। आम लोगों का क्या कहना है इस पे?
देखिए, ये शुरू से रहा है कि हम लोग पुराने सनातन धर्म से ये माना जा रहा है कि जो है खिचड़ी, जो मकर संक्रांति हम लोग पर्व मनाते हैं, और उसी त्योहार के बाद से जो है ठंड में गिरावट होना शुरू हो जाता है। लेकिन इस बार जो है देखने को मिल रहा है, मौसम विभाग के माने तो पिछाड़ ठंडी इसको कहा जाता है, और ये मौसम विभाग का ये भी कहना है कि ये ठंड लगभग मार्च के महीने तक जो है लगभग सात मार्च तक जाने की संभावनाएं बनी है।
जी। जी।
और यहाँ के लोगों का लगातार ये ठंड के लिए जो है सामाजिक संस्थाएं जो है उनके देख रेख, उनकी बात बचाव के लिए लगी हुई।
जी संतोष, लोग किन परेशानियों का सामना कर, कर रहे हैं और रैन बसोरे की बात करें या फिर अलाव की बात करें तो आ, सरकार द्वारा कितनी व्यवस्था की जा रही है, नगर निगम इसमें कितनी काम करती हुई नजर आ रही है?
नगर निगम तो जो है यहाँ पर नाम मात्र का दिखावा कर रही है। यहाँ पर जो है लकड़ियों का जो चौराहे चौराहे पर गिराकर अलाव जलाने का काम करती है, वो जो हर दूसरे दिन होना चाहिए, चौबीस घंटे में एक बार लकड़ियां गिरनी चाहिए, वो हफ्ते में एक बार गिर रहा है।
जी।
यहाँ पर नगर निगम जो है काफी जनता के साथ सौतेला व्यवहार या हिला हवाली कर रही है। तेज सर्द मौसम है और नगर पालिका को या जिला प्रशासन को चाहिए कि जगह जगह अलाव की व्यवस्था करना चाहिए, रैन बसेरा की व्यवस्था करनी चाहिए। यहाँ पर रैन बसेरा के नाम पर जनता के साथ एकदम ठगाव किया गया है, कोई रैन बसेरा नहीं रखा है।
जी।
पहाड़ी इलाका है और यहाँ पर काफी ठंड है और जो है अलाव की बिल्कुल व्यवस्था नहीं है।
जी बिल्कुल, बहुत बहुत शुक्रिया हमारे साथ जुड़ने के लिए और तमाम जानकारी के लिए। इस खबर पर हमारे साथ संवाददाता संतोष जुड़े थे मिर्जापुर से। तो ठंड का कहर देखने को मिल रहा है, आम जनता काफी परेशान है। लखनऊ, लखीमपुर, फतेहपुर, बलिया, आगरा और बस्ती से हमारे संवाददाता भी जुड़े और तस्वीरें भी दिखाई किस तरह से कोहरे का कहर देखने को मिल रहा है UP के अलग अलग जिलों में, या फिर पश्चिमी UP की बात करें, पूर्वांचल की बात करें तो ठंड का कहर देखने को मिल रहा है। लोगों को काफी दिक्कतों का सामना करना पड़ रहा है। सरकार द्वारा तेईस जनवरी तक स्कूल बंद कर दिए गए हैं ठंड की वजह से। और बात करें ठंड की तो अभी भी नगर निगम की कुछ ना कुछ लापरवाही देखने को मिल रही है, हालांकि अपने स्तर पर काम कर रहे हैं। रुक करते हैं अगली खबर की तरफ। आज सूबे के मुखिया सीएम योगी आदित्यनाथ जिलों के अलग अलग दौरे पर जाएंगे। बढ़ते संक्रमण के चलते सीएम योगी आज लखनऊ में सबसे पहले कोविड प्रबंधन पर टीम नाइन के साथ बैठक करेंगे पांच कालिदास मार्ग पर। इसके बाद एक बजे गाजियाबाद दौरे पर जाएंगे, जहां सीएम कोविड प्रबंधन को लेकर संतोष हॉस्पिटल का निरीक्षण करेंगे। फिर प्रेस वार्ता भी करेंगे और समीक्षा करेंगे। साथ ही अंत में दिल्ली में बीजेपी कोर ग्रुप की बैठक में शामिल होंगे, जहां तीसरे, चौथे और पांचवें चरण को लेकर टिकटों पर मंथन किया जाएगा। तो सीएम योगी आज दौरों पर रहेंगे और ये अहम दौरा माना जा रहा है क्योंकि दिल्ली भी जाएंगे, जहां चौथे, पांचवें, तीसरे चरण को लेकर बैठक होगी, मंथन होगा और साथ ही कोविड को लेकर प्रबंधन भी देखेंगे। कोविड प्रबंधन का जायजा लेते हुए नजर आएंगे। संतोष हॉस्पिटल जाएंगे जहां पर निरीक्षण करेंगे। भाजपा में UP चुनावों और टिकटों को लेकर लगातार मंथन हो रहा है, जो आज भी जारी रहेगा। आज दिल्ली में UP भाजपा कोर ग्रुप की बैठक होने जा रही है। बताया जा रहा है कि बैठक में तीसरे, चौथे और पांचवें चरण को लेकर टिकटों पर मंथन किया जाएगा। वहीं बैठक में सीएम योगी आदित्यनाथ भी शामिल होंगे। सूत्रों की माने तो 20 से 25 प्रतिशत मौजूदा विधायकों के आज बैठक में मंथन के बाद टिकट कट सकते हैं। तो टिकट कटने की बात सामने आ रही है और सूत्रों की माने तो 20 से 25 प्रतिशत, जो कि एक बड़ा आंकड़ा है, मौजूदा विधायकों के आज बैठक में मंथन के बाद टिकट कट सकते हैं। रिपोर्ट कार्ड काफी लंबे समय से बनाया जा रहा था और रिपोर्ट कार्ड के आधार पर ही मौजूदा विधायकों के टिकट काटे जाएंगे। रिपोर्ट कार्ड के आधार पर जिन लोगों का प्रदर्शन खराब रहा है या फिर जनता जिनसे खुश नहीं रही है, उन लोगों के टिकट काटे जा सकते हैं। तो वहीं कई ऐसे चेहरे हैं जिनको उतारा जाएगा तीसरे, चौथे, पांचवें चरण के लिए। आज ये अहम बैठक होगी जिसमें मंथन किया जाएगा। दिल्ली में ये अहम बैठक होगी जिसमें मंथन किया जाएगा तीसरे, चौथे, पांचवें चरण के लिए। और ये खबर भी सामने आ रही है सूत्रों से कि 20 से 25 प्रतिशत मौजूदा विधायकों का आज बैठक में मंथन के बाद टिकट काटा जाएगा, जिनका प्रदर्शन अच्छा नहीं रहा है। रिपोर्ट कार्ड के आधार पर यह बड़ा फैसला किया जाएगा ताकि जनता खुश रहे, जनता का काम होता रहे। जिन भी विधायकों ने ढील करी है, जिन, जिन भी विधायकों ने जनता की बात नहीं सुनी है, शिकायतों पर ध्यान नहीं दिया है, उनके टिकट कट सकते हैं। तो एक्शन मोड में नजर आ रही है बीजेपी चुनाव को लेकर, 2022 को लेकर काफी गंभीर नजर आ रही है बीजेपी। आज दिल्ली में बैठक है और आज सीएम योगी कई दौरे पर रहेंगे, जिसमें दिल्ली भी जाएंगे और बीजेपी की अहम बैठक में शामिल होंगे। तो चुनावी माहौल है और दिल्ली में कोर ग्रुप की बैठक है और ये बैठक काफी अहम मानी जा रही है। कई बड़े दिग्गज नेता इसमें शामिल होंगे। टिकटों को लेकर मंथन किया जाएगा और आने वाले चुनावों को लेकर रणनीति भी बनाई जाएगी। तीसरे, चौथे और पांचवें चरण को लेकर टिकटों पर मंथन किया जाएगा। बैठक में सीएम योगी आदित्यनाथ शामिल रहेंगे। और इस खबर पर हमारे साथ ज्यादा बातचीत के लिए संवाददाता नितिन कुमार जुड़ चुके हैं। नितिन, आज अहम बैठक है दिल्ली में और जिस तरह से आज सीएम योगी भी इसमें शामिल होंगे और सूत्रों के हवाले से खबर सामने आ रही है कि 20 से 25 प्रतिशत मौजूदा विधायकों का टिकट कट सकता है मंथन के बाद, तो जिनका रिपोर्ट कार्ड खराब रहा है उन पर एक्शन लिया जाएगा या फिर नए चेहरों को मौका देने के लिए ये किया जाएगा?
देखिए बिल्कुल साफ तौर पर आज ये पांचवें चरण, तीसरे चरण और चौथे चरण की बैठक होनी है टिकटों के बंटवारे को लेकर के। सीएम योगी आदित्यनाथ भी वहां पर मौजूद रहेंगे और बीजेपी की जो कोर ग्रुप की बैठक है इसमें इसमें जितने भी इलेक्शन से जुड़े हुए जो प्रभारी हैं वो मौजूद रहेंगे। इसके अलावा प्रदेश अध्यक्ष हैं, राष्ट्रीय अध्यक्ष हैं, ये सभी लोग इसमें मौजूद रहेंगे।
जी।
साफ तौर पर तीसरे, चौथे और पांचवें चरण में जो प्रत्याशियों की सूची है उस सूची पर मंथन होना है। बताया जा रहा है कि 20 से 25 प्रतिशत मौजूदा विधायकों की टिकट इस बार फिर कटेंगे, क्योंकि इसके पहले जो पहली लिस्ट आई थी उसमें करीब 20 प्रतिशत जो पुराने नाम थे उनकी छटनी करी कर की गई थी और उनकी जगह पे नए नामों को मौका दिया गया था।
जी।
और इस बार फिर बताया जा रहा है कि 20 से 25 प्रतिशत मौजूदा विधायकों की टिकट बीजेपी काट सकती है। इसके पहले लगभग सभी विधानसभाओं में बीजेपी ने सर्वे करवाया था और ये जानने की कोशिश करी थी कि क्या जो मौजूदा विधायक हैं उनका रिपोर्ट कार्ड अच्छा है या नहीं है।
जी। जी।
दूसरी चीज, कुछ ऐसे नेता हैं जिन्होंने पार्टी विरोधी गतिविधियां अपनी रखी हैं, मुख्यमंत्री से कुछ नाराज थे, कुछ लगातार अपने उल्टे सीधे बयान देते आए थे।
जी।
तो इन सबका जो फीडबैक है वो तैयार किया गया है और उसके बाद ही ये निर्णय लिया गया है कि जो टिकट काटे जाएंगे वो इन्हीं के आधार पर काटे जाएंगे।
जी बिल्कुल, बहुत बहुत शुक्रिया हमारे साथ जुड़ने के लिए और तमाम जानकारी के लिए। इस खबर पर हमारे साथ संवाददाता नितिन कुमार जुड़े थे। तो ये बात सामने आ रही है कि जिनका व्यवहार या तो पार्टी विरोधी रहा है या फिर जिनका प्रदर्शन अच्छा नहीं रहा है उनके टिकट काटे जा सकते हैं और ये आंकड़ा 20 से 25 प्रतिशत का माना जा रहा है। खबरों में फिलहाल इतना ही। तमाम खबरों के लिए देखते रहिए Prime TV.
आप देख रहे हैं Prime TV, सच साहस सरोकार।